Hello and hi everyone, you are watching JK Civil Services and I'm your mentor ASHIYANA. आज हम पढ़ेंगे JK history history of Jammu Kashmir का आज हमारा दूसरा लेक्चर है। हमारा फर्स्ट लेक्चर जो रहा उसमें हमने क्या क्या पढ़ा, उसमें हमने पढ़ा कि जम्मू और कश्मीर का ओरिजिन कैसे हुआ। फिर हमने हिस्ट्री को डिवाइड किया था कुछ पॉइंट्स में, जैसे अर्ली और हिंदू पीरियड रहा था हमारा पहला, फिर रहा था मेडिवल पीरियड, फिर मुगल पीरियड, फिर Sikh rule and then Dogra period. हमने अर्ली और हिंदू पीरियड में क्या पढ़ा था? अर्ली और हिंदू पीरियड में हमारा रहा था महाभारत का पीरियड पढ़ा था हमने, फिर मौर्यन एम्पायर पढ़ा था, फिर कुषाण एम्पायर पढ़ा था, फिर कारकोटा डायनेस्टी पढ़ा था। फिर हमने स्टार्ट किया था मेडिवल पीरियड। मेडिवल पीरियड में हमने उत्पाला डायनेस्टी पढ़ी थी, लोहारा डायनेस्टी, देवा डायनेस्टी और इसमें एक शाहमीर डायनेस्टी भी आती है और शाहमीर डायनेस्टी आज हम आपको कंप्लीट करवाएंगे। फिर इसी के साथ हमारा हो जाएगा मेडिवल पीरियड भी कंप्लीट। तो आज हम स्टार्ट करेंगे मेडिवल पीरियड का शाहमीरी डायनेस्टी स्टार्ट करेंगे आज हम। तो शाहमीर डायनेस्टी कब से कब तक रही? शाहमीर डायनेस्टी का रूल रहा 1339 से 1561 एडी तक। शाहमीर डायनेस्टी कैसे स्टार्ट हुई? हमने आपको फर्स्ट लेक्चर में बताया था क्वीन कोटा जो थी, जब ये शाहमीर जब आए थे कश्मीर में, अफ़गानिस्तान से आए थे वो, और शाहमीर जब आए थे तो उनकी वॉर हुई थी क्वीन कोटा के साथ। क्वीन कोटा के साथ जब वॉर हुई थी उनकी तो क्वीन कोटा हार गई थी उनसे और शाहमीर जो थे वो जीत गए थे उस वॉर में। तो ऐसे ही क्वीन कोटा की डेथ हो गई थी उस वॉर के दौरान। तो फिर शाहमीर ने अपनी डायनेस्टी स्टार्ट की, शाह शाहमीर तख्त नशीन हो गए और ऐसे ही शाहमीर के नाम से शाहमीरी डायनेस्टी स्टार्ट हो गई। अब शाहमीर का नाम था सुल्तान शमसुद्दीन और जैसे ही वो तख्त नशीन हुए तो उन, उन उन्हें उन्होंने ख़ुद को टाइटल दिया शाहमीर और शाहमीर के नाम से ही शाहमीरी डायनेस्टी जानी जाती है। शाहमीरी डायनेस्टी ने कब तक रूल किया? 222 इयर्स तक उनका रूल रहा कश्मीर में। ये अपने इस टाइम पीरियड पे शाहमीर डायनेस्टी का डायनेस्टी का जो टाइम पीरियड था उस टाइम पीरियड पे इस्लाम को बहुत एक्सटेंड किया गया। और फाउंडर ऑफ शाहमीर डायनेस्टी कौन रहे? शाहमीर। और first Muslim ruler of Kashmir कहलाए शाहमीर। अब अगर आपको क्वेश्चन आ जाए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि first Muslim ruler of Kashmir कौन थे? वो थे हमारे शाहमीर या सुल्तान शमसुद्दीन। शमसुद्दीन के बाद जो रहते हैं हमारे शमसुद्दीन के दो बेटे थे, एक जमशीद और एक अलाउद्दीन। शमसुद्दीन के बाद जमशीद तख्त नशीन हुए, उन्होंने रूल किया कश्मीर पे। उनका टाइम पीरियड रहा 1342 से 1343 तक। जमशीद के बाद आते हैं अलाउद्दीन। अलाउद्दीन का टाइम पीरियड रहता है 1343 से 1354 तक। अब अलाउद्दीन के आगे दो बेटे होते हैं, एक शहाबुद्दीन, एक कुतुबुद्दीन। कुतुबुद् शहाबुद्दीन का टाइम पीरियड जो रहता है 1454 से 1373 तक और कुतुबुद्दीन का रहता है 1373 से 1389 तक।
अब जो शहाबुद्दीन थे उनके बारे में हम थोड़ा डिटेल से पढ़ेंगे। शहाबुद्दीन जो थे, वन सेकेंड, शहाबुद्दीन एक ग्रेट ग्रेट एडमिनिस्ट्रेटर थे और उनकी जो आर्मी थी उसमें मुस्लिम्स भी थे, नॉन मुस्लिम्स भी थे, यानी कि दोनों मज़हब के जो थे उनकी आर्मी में शामिल थे। दोनों मज़हब के लोग उनकी आर्मी में शामिल थे, मुस्लिम्स भी थे, नॉन मुस्लिम्स भी थे। वो इक्वली ट्रीट किया करते थे सबको। उनके जो दो इम्पोर्टेंट हिंदू मिनिस्टर थे उनका नाम था कोटा भट्ट, उदयाश्री। और वो जब सिंध की तरफ गए तो उन्होंने सिंध को, सिंध पर कब्ज़ा कर लिया, सिंध को भी जीत लिया। काबुल की वार के दौरान उन्होंने काबुल को जीत लिया, फिर गजनी, फिर कंधार, फिर पखाली, फिर मुल्तान, ये सब उनके रूल में आ गए। पेशावर, फिर उनके बाद पिखाली के बाद मुल्तान के बाद पेशावर, गिलगित, दर्दिस्तान, बलोचिस्तान और लद्दाख, इन सब पे उनका रूल रहा। ये सब एरियाज़ पे उनका कब्ज़ा, उन्होंने अपना कब्ज़ा कर लिया। फिर एक रूलर आते हैं सेंट्रल एशिया के, काशगर के रूलर आते हैं कश्मीर वाली तरफ, कश्मीर में आते हैं और वो कश्मीर को अपने अपने रूल में लेना चाहते हैं, मतलब वो जीतना चाहते हैं कश्मीर को। वो वॉर करते हैं शहाबुद्दीन से, मगर शहाबुद्दीन के पास बहुत कम आर्मी होती है। कम आर्मी होने के बावजूद भी वो उनसे काशगर के रूलर के साथ लड़ते हैं, वॉर करते हैं और जीत भी लेते हैं। और काशगर के जो रूलर होते हैं वो हार जाते हैं। और जो लद्दाख और बल्तिस्तान का जो एरिया होता है वो काशगर के अंडर होता है और वो जीतने के बाद शहाबुद्दीन जब जीतते हैं तो वो उनके अंडर आ जाता है। लद्दाख और बल्तिस्तान पर भी अब किसका कब्ज़ा आ गया? शहाबुद्दीन साहब का। फिर शहाबुद्दीन दिल्ली की तरफ जाते हैं। दिल्ली के उस टाइम पे रूलर होते हैं फ़िरोज़ शाह तुगलक। फ़िरोज़ शाह तुगलक की जो आर्मी होती है वो उस टाइम जब शहाबुद्दीन दिल्ली की तरफ बढ़ते हैं वॉर के लिए, तो ये होती है उनकी आर्मी सतलुज के किनारे पे होती है। अब वहाँ क्या होता है, बैटल के बजाय वहाँ पे एक ट्रीटी हो जाती है, एक एग्रीमेंट हो जाता है उनके दरमियान में, फ़िरोज़ शाह तुगलक और शहाबुद्दीन के दरमियान में। और उस ट्रीटी के दौरान, उस ट्रीटी के तहत क्या होता है कि सरहिंद कहा जाता है कि सरहिंद से लेके कश्मीर तक की जो, कश्मीर तक का जो एरिया है वो किसके अंडर आएगा? कश्मीरी रूलर के अंडर आएगा, वो आएगा कश्मीरी रूलर के अंडर। और ऐसे ही ये ये एरियाज़ पे भी शहाबुद्दीन का कब्ज़ा हो जाता है। अब शहाबुद्दीन अपने नाम पे एक टाउन भी बनाते हैं जिसका नाम रहता है शहाबुद्दीनपुरा। शहाबुद्दीनपुरा अब शादीपुरा के नाम से जाना जाता है। वो अपने टाइम पीरियड पे मस्जिद भी ओपन करते हैं, खानकाहें भी ओपन करते हैं। और जो शहाबुद्दीन होते हैं उनको ललित आदित्य ऑफ मेडिवल कश्मीर भी कहा जाता है। अब अगर आपको क्वेश्चन आ जाए कि ललित आदित्य ऑफ मेडिवल कश्मीर कौन है, कौन थे, तो वो आ, हमारे थे शहाबुद्दीन।
शाहमीरी डायनेस्टी के शहाबुद्दीन थे, ललित आदित्य ऑफ मेडिवल कश्मीर के। अब हमारे इसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस रहते हैं कि शाहमीरी डायनेस्टी कब का टाइम पीरियड कब रहा, 1339 से 1561 तक। इन्होंने 222 इयर्स तक रूल किया। First Muslim ruler of Kashmir कौन थे? शाहमीर, यानी कि सुल्तान शमसुद्दीन। इनका दूसरा नाम था सुल्तान शमसुद्दीन। इनके बाद किसका रूल हुआ? जमशीद का, फिर हुआ सुल्तान अलाउद्दीन का, फिर अलाउद्दीन के बाद हुआ इनके दो बेटे शहाबुद्दीन का, फिर हुआ इनके बाद शहाबुद्दीन के बाद कुतुबुद्दीन का। और जो शहाबुद्दीन थे वो बहुत अच्छे ग्रेट एडमिनिस्ट्रेटर थे। उनके उन, उनके दो इम्पोर्टेंट हिंदू मिनिस्टर्स थे, कोटा भट्ट और उदयाश्री। उन्होंने लद्दाख और बल्तिस्तान को भी अपने कब्ज़े में ले लिया। और इसमें इम्पोर्टेंट रहेगा कि उन्होंने जो टाउन जो बनाया था उसका नाम था शहाबुद्दीनपुरा, जो कि जो कि अब शादीपुरा के नाम से जाना जाता है। और इनको ललित आदित्य ऑफ मेडिवल कश्मीर किसे कहा जाता था? शहाबुद्दीन को। अब आते हैं हमारे कुतुबुद्दीन। फिर आते हैं हमारे कुतुबुद्दीन, जो कि शहाबुद्दीन के ब्रदर होते हैं। कुतुबुद्दीन का टाइम पीरियड रहता है 1373 से 1389 तक। और कुतुबुद्दीन दीन का जो टाइम पीरियड होता है ड्यूरिंग his rule, उनके रूल के दौरान क्या होते हैं, एक सूफ़ी सेंट कश्मीर में आते हैं जिनका नाम होता है मीर सैयद अली हमदानी। वो कहाँ से आते हैं? ईरान से आते हैं। और उनका जब थर्ड विज़िट होता है कश्मीर में, तीसरी बार जब वो कश्मीर में आते हैं तो वो अपने साथ 700 सैयद्स लाते हैं हमदान से। जो मीर सैयद अली हमदानी होते हैं उनको कहा जाता है फाउंडर ऑफ इस्लाम। अब अगर आपका क्वेश्चन आ जाए कि founder of Islam in Kashmir कौन थे, तो वो आपका आंसर आएगा मीर सैयद अली हमदानी। अब ये था हमारा कुतुबुद्दीन का टाइम पीरियड। और अब हम आएंगे सुल्तान सिकंदर के टाइम पीरियड पे। कुतुबुद्दीन जो थे उनके जो बेटे थे सुल्तान सिकंदर, कुतुबुद्दीन के बाद वो तख्त नशीन हुए और उन्होंने रूल किया कश्मीर पे। अब सुल्तान सिकंदर जो थे वो थे कुतुबुद्दीन के बेटे, उनका टाइम पीरियड रहता है 1389 टू 1413 तक। Sixth ruler of Shahmiri dynasty होते हैं सुल्तान सिकंदर। अगर आपको क्वेश्चन आ जाए कि sixth ruler of Shahmiri dynasty कौन थे, तो वो थे सुल्तान सिकंदर। सुल्तान सिकंदर जो थे अपने टाइम पीरियड पे उन्होंने कॉन्सेप्ट ऑफ वेलफेयर स्टेट लाया, उन्होंने फ्री स्कूल्स ओपन किए, हॉस्पिटल्स ओपन किए, उन्होंने कॉन्सेप्ट ऑफ वक्फ़ लाया जिसमें मस्जिद थी, खानकाहें थी, ज़ियारतें थी। और उनके टाइम पीरियड पे जो था जो थी वो इकनॉमिक कंडीशन जो थी वहाँ की वो बहुत अच्छी थी। और उन्होंने अपने टाइम पीरियड पे कश्मीरी कल्चर को भी प्रमोट किया। उन्होंने शरिया के कानून नाफिज़ किए जिस जिसके तहत के हिंदुओं पे हिंदू पॉपुलेशन जो थी उस पर बहुत सख्ती की गई। और।
बहुत सख्ती की गई, बहुत सारे ब्राह्मण्स को फोर्सिबली कन्वर्ट भी किया गया और म्यूज़िक, डांस, गैम्बलिंग और जो नशे वगैरह थे ना, उन सबको बैन कर दिया गया। और अपने शरिया के नाफिज़ को कान, शरिया के कानून को नाफिज़ करने के लिए उन्होंने क्या किया, एक ऑफ़िस की इस्टेब्लिशमेंट की और उस ऑफ़िस का नाम था शेखुल इस्लाम। ये भी आपका इम्पोर्टेंट रहेगा, याद रखिएगा कि उस ऑफ़िस का क्या नाम था जो शरिया के कानून को ना, नाफिज़ करने के लिए जो इन्होंने ओपन किया था, उसका नाम था शेखुल इस्लाम। उन्होंने ब्राह्मण्स को कन्वर्ट किया फोर्सिबली और बहुत सारी हिंदूज़ और बुद्धिज़्म की जो वर्शिप प्लेसेस थी उनको डिस्ट्रॉय कर दिया और संस्कृत लिटरेचर को भी बैन कर दिया। जिज़िया टैक्स इम्पोज की और ये जिज़िया टैक्स किस ये जिज़िया जो टैक्स थे ये ब्राह्मणिक आइडियोलॉजी जो रखते थे ना उस टाइम पीरियड पे उन पे लगाए जाते थे। और ये जो हमारे सुल्तान सिकंदर थे, इनको बुत शिकन के नाम से भी जाना जाता है। इनका दूसरा नाम जो है वो बुत शिकन, इनको बुत शिकन भी कहा जाता है। अब इसके बाद आते हैं सुल्तान सिकंदर के बाद आते हैं अली शाह। अली शाह जो होते हैं सुल्तान सिकंदर के बाद तख्त नशीन होते हैं। इनका नाम मीर होता है और जब वो तख्त नशीन होते हैं तो उनको टाइटल दिया जाता है अली शाह का। अली शाह के नाम से जाने जाते हैं। ये बेटे होते हैं सिकंदर के। इनका टाइम पीरियड रहता है फोर्टीन थर्टीन से फोर्टीन ट्वेंटी तक। Seventh ruler of Shahmiri dynasty होते हैं ये। Seventh ruler of Shahmiri dynasty कौन हो गए? अली शाह। अब सुल्तान अली शाह जो होते हैं वो वो एक उनकी एक वॉर होती है सुल्तान ज़ैनुल आबिदीन के साथ। ज़ैनुल आबिदीन जो होते हैं उनकी वॉर थना में होती है। थना उस जगह का नाम होता है जहाँ पे इनकी वॉर होती है अली शाह और ज़ैनुल आबिदीन की। और ज़ैनुल आबिदीन जो होते हैं वो जसरत खोखर की हेल्प के साथ अली शाह को हरा देते हैं, डिफ़ीट देते हैं। तो इसी के साथ अली शाह का किस्सा ख़त्म हो जाता है और शाहमीरी डायनेस्टी में आ जाते हैं ज़ैनुल आबिदीन। अब यहाँ से स्टार्ट होगा ज़ैनुल आबिदीन का रूल कश्मीर पे। ज़ैनुल आबिदीन जो होते हैं वो बहुत ही इम्पोर्टेंट रहते हैं इस डायनेस्टी में। और ज़ैनुल आबिदीन जो होते हैं उनका टाइम पीरियड स्टार्ट होता है फोर्टीन ट्वेंटी से फोर्टीन सेवेंटी तक। Eighth ruler of Shahmiri dynasty होते हैं। अब आपको क्वेश्चन आ जाए कि eighth ruler of Shahmiri dynasty कौन थे, तो वो थे हमारे Zainul Abidin. He was known by his subject Bodh Shah. ये बोध शाह के नाम से भी जाने जाते हैं। बोध शाह का मीनिंग होता है ग्रेट किंग। ये बहुत अच्छे राजा होते हैं, इनकी बहुत बड़ी आर्मी होती है और ये पंजाब को फ़तेह करते हैं, वेस्टर्न तिब्बत को फ़तेह करते हैं, लद्दाख को फ़तेह करते हैं, बल्ती रीजन पर अपना कब्ज़ा करते हैं, कुल्लू हिमाचल प्रदेश की जगह है उस पर भी अपना कब्ज़ा कर लेते हैं।
और ये टाइम अपने टाइम पीरियड पे सबको इक्वली ट्रीट करते हैं। हिंदू होंगे, नॉन मुस्लिम मुस्लिम्स होंगे, नॉन मुस्लिम्स होंगे, ये सबको क्या करते हैं, इक्वली ट्रीट करते हैं, सबके साथ जस्टिस करते हैं। ये सबको परमिशन देते हैं कि नॉन मुस्लिम्स को भी परमिशन देते हैं कि अपने टेम्पल्स वो बना सकते हैं। और इनके टाइम पीरियड में पीरियड में फ्रीडम ऑफ वर्शिप पर भी ज़ोर दिया जाता है। ये सबको फ्रीडम देते हैं कि वो अपने अपने तरीके से जिसकी किसी जिसकी भी वर्शिप उनको करनी है वो कर सकते हैं, अपने टेम्पल्स भी बना सकते हैं। और इनके टाइम पीरियड पे एग्रीकल्चर पर भी पर भी ज़ोर दिया जाता है। एग्रीकल्चर के भी के भी वो बहुत काम करते हैं और कैनल्स बनवाते हैं और प्राइस जो राइस के जो प्राइस रहते हैं उस टाइम पीरियड पे वो बहुत कम रहते हैं। अब आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एक आएगा कि वो एक रॉयल किचन जो है वो ओपन करते हैं, कहाँ पे करते हैं? रानावारी में। रॉयल किचन कहाँ पे ओपन करते हैं? रानावारी में। कौन करते हैं? ज़ैनुल आबिदीन। और उस रॉयल किचन का नाम क्या रहता है? जोगी लंगर। वो अपने टाइम पीरियड पे जिज़िया टैक्स को भी अबॉलिश कर देते हैं। ये जिज़िया टैक्स जो सुल्तान सिकंदर ने लगाए हुए थे ना नॉन मुस्लिम्स पे, वो इसको भी ख़त्म कर देते हैं। सुल्तान ज़ैनुल आबिदीन ख़त्म कर देते हैं। और ये सुल्तान ज़ैनुल आबिदीन जो होते हैं वो हिंदू हिंदूज़ के फेस्टिवल्स वगैरह जो होते हैं उनमें भी पार्टिसिपेट करते हैं। और ट्रांसलेशन डिपार्टमेंट बनवाते हैं जिसमें संस्कृत की बहुत सारी जो किताबें होती हैं उनको अरबिक और पर्शियन में ट्रांसलेट किया जाता है। उसके बाद क्या रहता है, इनका इंडस्ट्रीज़ बनवाते हैं, बड़ी सारी इंडस्ट्रीज़ किसकी बनवाते हैं ये, जैसे कारपेट हो गया, paper making, paper machine, shawl, silk rearing वगैरह की इंडस्ट्रीज़ बनवाते हैं ये। और यहाँ ये सब काम इनके टाइम पीरियड पे रहता है। आर्ट और कल्चर जो है वो बहुत फ्लोरिश होता है। और वो एक सिटी बनवाते हैं नौशेदर नाम से। उस सिटी में एक, एक बहुत बड़ी सी बिल्डिंग होती है जिसकी ट्वेल्व स्टोरीज़ होती हैं और हर उस ट्वेल्व स्टोरीज़ की बिल्डिंग में हर एक स्टोरी के पचास रूम होते हैं, पचास पचास कमरे होते हैं हर एक स्टोरी में। वो बहुत सारे टाउन बनवाते हैं अपने नाम पे, जैसे ज़ैनापुर हो गया, ज़ैनाकत हो गया, ज़ैनागित हो गया। और ये भी आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है कि first wooden bridge in Srinagar वो क्या है? फर्स्ट वुडन ब्रिज कौन क्रिएट करवाते, कौन बनाते हैं? ज़ैन ज़ैनुल आबिदीन बनाते हैं। और ये फर्स्ट वुडन ब्रिज ज़ैनुल आबिदीन ने जो बनाया था वो कहाँ था? श्रीनगर में बनवाया था। और उसका नाम क्या था? ज़ैनी ज़ैना कदल, ज़ीना कदल था उसका नाम, ज़ीना कदल। और अब ज़ैनुल आबिदीन के बाद जो आ, हमारे रूलर रहते हैं कश्मीर पे, वो आते हैं हैदर शाह, जिनका नाम होता है हाजी ख़ान। हाजी ख़ान उनका नाम होता है। और जब वो तख्त नशीन होते हैं, जब वो कश्मीर की गद्दी पर बैठते हैं रूल करने, तो वो अपने आप को टाइटल देते हैं हैदर शाह, और हैदर शाह के नाम से जाने जाते हैं। और हैदर शाह का पीरियड, टाइम पीरियड कब तक का रहता है? Fourteen seventy two, fourteen seventy two तक। उसके बाद के जो एम्परर हैं, उसके बाद के जो रूलर हैं वो ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है, इसलिए हम आपको सिर्फ उनके नाम डिस्कस करेंगे, ये आपको याद रखने हैं।
हैदर शाह के बाद जो रूलर आते हैं वो आते हैं हुसैन शाह। उनका टाइम पीरियड रहता है 1472 से 1484 तक। फिर हुसैन शाह के बाद आते हैं मोहम्मद शाह 1484 टू 1486 तक। फ़तेह मोहम्मद शाह के बाद आते हैं फ़तेह शाह 1486 टू 1493। फिर आते हैं मोहम्मद शाह सेकंड 1493 टू 1505 तक। फिर मोहम्मद शाह सेकंड के बाद आते हैं फ़तेह शाह सेकंड 1505 से 1514 तक इनका टाइम पीरियड रहता है। फिर मोहम्मद शाह, फिर दोबारा से फ़तेह शाह सेकंड के बाद आते हैं मोहम्मद शाह थर्ड आते हैं 1514 टू 1515 तक इनका टाइम पीरियड रहता है। फिर मोहम्मद शाह थर्ड के बाद आते हैं फ़तेह शाह थर्ड, इनका टाइम पीरियड जो रहता है 1515 टू 1517 तक। फिर आते हैं मोहम्मद शाह फोर्थ, इनका टाइम पीरियड जो रहता है वो रहता है 1517 से 1528 तक। और फिर इनके बाद आते हैं, इनके बाद जो रूलर आते हैं उनका नाम होता है इब्राहिम शाह, इनका टाइम पीरियड रहता है 1528 टू 1529 तक। फिर आते हैं नाजुक शाह 1529 टू 1530 तक। फिर आते हैं मोहम्मद शाह 1513 30 टू 1537। फिर आते हैं शमसुद्दीन 1537 टू 1538। फिर आते हैं हमारे इस्माइल शाह 1538 टू 1540। फिर आते हैं नाजुक शाह 1540 टू 1551। फिर आते हैं इब्राहिम शाह सेकेंड 1552 टू 1555। फिर आते हैं इस्माइल शाह सेकेंड 1555 टू 1557। और फिर लास्ट में जो आते हैं वो आते हैं हबीब शाह, इनका टाइम पीरियड जो रहता है 1557 टू 1561। हबीब शाह जो होते हैं वो last ruler of Shahmiri dynasty होते हैं। ये भी आपका एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि last ruler of Shahmiri dynasty कौन होते हैं, वो होते हैं हबीब शाह। अब हबीब शाह के टाइम पीरियड में क्या होता है, हबीब शाह के टाइम पीरियड में जो आ, होते हैं कि जो मुग़ल किंग होते हैं अकबर, वो अपनी आर्मी भेजते हैं इन पे आ, हमला करने के लिए, वॉर करने के लिए वो अपनी आर्मी भेजते हैं। और उनकी जो आर्मी होती है उन वो किन के अंडर होती है, उनको कौन लीड कर रहा होता है, कारा बहादुर। उस टाइम पे कारा बहादुर उस टाइम पे उनकी आर्मी को लीड कर रहे होते हैं। और जो हबीबुल्ला के जो चीफ मिनिस्टर होते हैं उनका नाम होता है गाज़ी चक। गाज़ी चक जो होते हैं उनकी जो अकबर की आर्मी जो होती है उनको शिकस्त दे देते हैं गाज़ी चक। अब चूँकि शिकस्त गाज़ी चक देते हैं और हबीबुल्ला इतने स्ट्रॉन्ग रूलर नहीं होते हैं, वो बहुत वीक रूलर होते हैं, तो लोग क्या करते हैं गाज़ी चक को उनकी जगह पर बिठा देते हैं और हबीब यहीं पे हबीब शाह की शाह का जो रूल होता है वो ख़त्म हो जाता है। और ये जो गाज़ी चक होते हैं इनको गद्दी पे बिठा दिया जाता है, इनको तख्त नशीन कर दिया जाता है। तो ये अब इनका रूल स्टार्ट होता है, यहाँ पे गाज़ी चक का रूल स्टार्ट होता है। और गाज़ी चक जो होते हैं वही शिकस्त देते हैं मुग़ल आर्मी को।
और जीत हासिल करते हैं। अब गाज़ी चक गाज़ी चक जब होते हैं रूल रूल करते हैं, रूलर बनते हैं कश्मीर पे, उनका जब रूल स्टार्ट होता है तो वो अपने आप को एक टाइटल देते हैं, उनका नाम होता है नसीरुद्दीन, उनका नाम रहता है पूरा नाम नसीरुद्दीन मोहम्मद गाज़ी शाह उनका नाम होता है और वो जब रूल करते हैं तो उनका नाम गाज़ी चक होता है और इसी नाम से ये अपनी डायनेस्टी स्टार्ट करते हैं और ये डायनेस्टी स्टार्ट होती है चक डायनेस्टी। इस इस डायनेस्टी का नाम पड़ता है चक डायनेस्टी, जिसमें गाज़ी शाह जो होते हैं वो रूलर रहते हैं। अब जो चक डायनेस्टी, वन सेकेंड, अब जो चक डायनेस्टी होती है, अब जो चक डायनेस्टी होती है वो कब स्टार्ट होती है? फिफ्टीन, उसका टाइम पीरियड कब रहता है? फिफ्टीन सिक्सटी वन से फिफ्टीन एटी सिक्स तक। फाउंडर ऑफ चक डायनेस्टी कौन होते हैं? गाज़ी चक होते हैं, चूँकि इन इनकी जीत से ही ये डायनेस्टी स्टार्ट हुई थी। जब ये तख्त नशीन हुए थे तो फाउंडर ऑफ चक डायनेस्टी कौन रहते हैं? गाज़ी चक रहते हैं। और इनको टाइटल, इनका नाम, दूसरा नाम क्या होता है? नसीरुद्दीन मोहम्मद गाज़ी शाह। इनके बाद जो रूलर आते हैं वो आते हैं हुसैन शाह, वो रूल करते हैं। फिर सुल्तान शाह आते हैं, फिर वो रूल करते हैं। फिर सुल्तान शाह के बाद जो इस चक डायनेस्टी में रूलर आते हैं वो आता है यूसुफ शाह चक। यूसुफ शाह चक जो होते हैं वो होते हैं last independent Muslim ruler of Kashmir. अब अगर आपको क्वेश्चन आ जाए कि last independent Muslim ruler of Kashmir कौन थे, तो वो होंगे यूसुफ शाह चक। यूसुफ शाह चक जो होते हैं वो शादी करते हैं हब्बा खातून से। हब्बा खातून एक पोइटेस होती हैं। और यूसुफ शाह चक के बाद एक उनके जो बेटे होते हैं याकूत शाह, याकूत शाह वो जो होते हैं वो लास्ट रूलर रहते हैं इस डायनेस्टी के। चक डायनेस्टी के लास्ट रूलर कौन है? Last ruler of Chak dynasty Yaqut Shah. और last independent Muslim ruler of Kashmir कौन थे? वो यूसुफ शाह चक थे। अब याकूत शाह जो होते हैं वो यूसुफ शाह के बेटे होते हैं। तो याकूत शाह के टाइम पीरियड पे क्या होता है कि मुग़ल आर्मी फिर से अटैक करती है कश्मीर पे, और याकूत शाह जो होते हैं वो इतने स्ट्रांग नहीं होते, वो भी वीक रूलर होते हैं। और जब मुग़ल आर्मी अटैक करती है उस टाइम पे उनका जो मुग़ल आर्मी का जो लीडर होता है वो होता है, वो होते हैं कासिम ख़ान। और मुग़ल आर्मी कासिम ख़ान उन पे जो हमला करते हैं तो वो वार जब होती है उनकी याकूत शाह और मुग़ल आर्मी की जब वॉर होती है तो वो होती है हरिपुरा में। हरिपुरा में जब वॉर होती है तो याकूत शाह को डिफ़ीट होती है और कासिम ख़ान जीत जाते हैं। इस तरह से मुग़ल जो आर्मी होती है वो जीत जाती है और इस तरह से चक डायनेस्टी का ख़ात्मा हो जाता है। और इसके बाद स्टार्ट होती स्टार्ट होता है मुग़ल पीरियड। अब मुग़ल पीरियड हम पढ़ेंगे हमारे नेक्स्ट लेक्चर में।
ये था हमारा मेडिवल पीरियड। यहाँ पे हमारा मेडिवल पीरियड कंप्लीट होता है। अब हमारे कंप्लीट हो गए अर्लियर हिंदू पीरियड भी हमारा कंप्लीट हो गया और मेडिवल पीरियड भी हमारा कंप्लीट हो गया। अब हम नेक्स्ट लेक्चर में मुग़ल रूल स्टार्ट करेंगे और उसी को कंप्लीट करेंगे। ये थी हमारी, ये था हमारा आज का लेक्चर। अगर आपको कोई भी इनमें से कुछ भी चीज़ छूटी हो या कुछ भी आ, कोई भी क्वेरीज रही हो तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बता दें, हम उसे ज़रूर उसे ठीक करने की कोशिश करेंगे और बताने की भी कोशिश करेंगे। ओके बाय, अल्लाह हाफिज़।